नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the GS platform की यूट्यूब चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है जैन धर्म और जैन धर्म से जुड़े 25 महत्वपूर्ण एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आज हम सॉल्व करेंगे। जिन लोगों ने जैन धर्म से जुड़ा डिस्क्रिप्टिव वीडियो नहीं देखा है वो प्रीवियस वीडियोज़ में जाके देख सकते हैं। जैन धर्म के साथ साथ बौद्ध धर्म के भी दो वीडियोज़ पड़े हैं, उनको भी देख सकते हैं आप। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो प्लीज़ एंड तक जरूर देखिएगा और एक्सप्लेनेशन जरूर सुनिएगा, उससे कई सारे अन्य क्वेश्चंस भी तैयार हो जाते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? आपके ऑप्शंस हैं A Mahavir Swami, B Rishabhdev, C Trisal, D Parshvanath. तो इसका सही आंसर है बी ऋषभदेव। बी ऋषभदेव इसका सही आंसर है। जिन लोगों ने डिस्क्रिप्टिव वीडियो देखा होगा उनके लिए तो और भी इजी है, वैसे भी ये क्वेश्चन है। तो जैन धर्म के मूल संस्थापक या प्रवर्तक या प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव, जिनको आदिनाथ भी कहा जाता है, माने जाते हैं। बात करते हैं महावीर स्वामी की, ये जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे। पार्श्वनाथ की बात करते हैं, ये जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्यतः किससे संबंधित थे? आपके ऑप्शंस हैं A Varanasi, B Kaushambi, C Girivraj, D Champa. इसका सही आंसर है ए वाराणसी। पार्श्वनाथ तेईसवें जैन तीर्थंकर थे। इनका जन्म वाराणसी के राजा अश्वसेन के यहाँ हुआ था और इनकी माता का नाम बामा देवी था। और इनका जो चिन्ह है पार्श्वनाथ का वो क्या है? सर्प चिन्ह है, सर्प प्रतीक है इनका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूची को सम्मिलित करना है, सूची वन को सूची दो से सम्मिलित करना है। सूची वन में तीर्थंकर्स हैं और सूची दो में आपके प्रतिमा लक्षण हैं। आदिनाथ, वृषभ, मल्लिनाथ अश्व, पार्श्वनाथ सर्प, संभवनाथ जलकलश। तो इसका जो सही आंसर है वो आपका है ए, यानी कि ए का पहला, आदिनाथ का वृषभ है, बी का चौथा, मल्लीनाथ का जो संबंध है वो जलकलश से है, सी का तीसरा है, पार्श्वनाथ की भी बात की थी सर्प की, और संभवनाथ का जो संबंध है वो अश्व से है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आपके विभिन्न लोक सेवा आयोगों की परीक्षाओं में नियमित तौर पर पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन ही आजकल ज़्यादा ट्रेंड कर रहे हैं क्योंकि फैक्चुअल से थोड़ा हटके अब कॉन्सेप्चुअल बेस्ड और कूट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपकी आगामी परीक्षाएँ B P S C, U P P C S, U P lower P C S, इन सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? आपके ऑप्शंस हैं A Kundagram, B Pataliputra, C Magadh, D Vaishali. तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है ये, डिस्क्रिप्टिव वीडियोस में तो और जिन्होंने देखा उनके लिए तो और भी ईजी है। इसका सही आंसर है ए कुंडग्राम। महावीर स्वामी का जन्म कुंडग्राम या कुंडलपुर में वैशाली के निकट हुआ था और लगभग पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हुआ था। जो पुरानी एन सी आर टी की बुक्स हैं उनमें 540 ईसा पूर्व भी लिखा हुआ है, लेकिन जो स्रोत हैं और उनके आधार पर पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व ही उचित है और जो न्यू एन सी आर टीज आई हैं उनमें पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व ही दिया जा रहा है। चूँकि जो महावीर स्वामी है वो महात्मा बुद्ध के पहले काल के हैं, यानी महात्मा बुद्ध से बुद्ध से पहले के हैं महावीर स्वामी, ठीक है। ये याद रखना है आपको, इनका जन्म की तिथि याद रखनी है आपको पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महावीर स्वामी की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई? आपके ऑप्शंस हैं A Rajgir, B Sanchi, C Pawapuri, D Samastipur. तो इसका सही आंसर है सी पावापुरी। पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हुई। लगभग बहत्तर वर्ष की आयु में राजगृह राजगीर के समीप स्थित पावापुरी नामक स्थान पर महावीर स्वामी ने शरीर को त्याग दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभास गिरी जिनका तीर्थ स्थल है वे हैं, वे मतलब हैं का मतलब है वे किस धर्म से संबंधित हैं? बौद्ध धर्म से, जैन धर्म, शैव, वैष्णव। तो इसका सही आंसर है बी जैन। जैन धर्म से संबंधित है प्रभासगिरी। प्रभासगिरी जो है वो उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी जिले में स्थित है, तो ये याद रखना है आपको, प्रभासगिरी उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी जिले में स्थित है और ये जैन तीर्थ स्थल तीर्थ स्थल है, ठीक है। और ये जैन तीर्थ स्थल प्रभासगिरी जो जैन धर्म के छठवें जैन तीर्थंकर थे पद्म प्रभु, उनसे संबंधित है। किससे संबंधित है ये भी पूछा जा सकता है कि किस जैन तीर्थंकर से संबंधित है, तो जैन धर्म के जो छठवें तीर्थंकर थे पद्म प्रभु, उनसे संबंधित है प्रभासगिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सातवां क्वेश्चन है, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? आपके ऑप्शंस हैं ए जिन, बी रत्न, सी केवल, डी निर्वाण। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है सी केवल। डिस्क्रिप्टिव वीडियो जिन्होंने देखा होगा वो जानते होंगे। और ये क्वेश्चन I S nineteen ninety three में पूछा गया था, हालांकि आजकल तो ये क्वेश्चन एस एस सी लेवल के एग्जाम में भी पूछ लिया जाए, ये भी बहुत बड़ी बात है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए केवल शब्द का प्रयोग किया गया है। महावीर स्वामी को 12 वर्षों की कठोर तपस्या तथा साधना के पश्चात जृंभिक ग्राम के समीप, कौन सा ग्राम? जृंभिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी, नदी याद रखनी है आपको ऋजुपालिका, और गांव का नाम याद रखना है जृंभिक, और वृक्ष याद रखना है, वृक्ष है साल के वृक्ष के नीचे इन्हें केवल यानी कि पूर्ण ज्ञान प्राप्त हुआ था और इसी के आधार पर वो केवलिन कहलाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय प्राप्त हुआ था? इसका हमने अभी जिक्र किया है, सही आंसर है सी ऋजुपालिका। उर्वेला और निरंजना ये महात्मा बुद्ध से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्यादवाद सिद्धांत है बौद्ध धर्म का, जैन धर्म का, शैव धर्म का या डी वैष्णव धर्म का? तो इसका सही आंसर है स्यादवाद सिद्धांत संबंधित है, इसका सही आंसर है बी जैन धर्म का। जैन धर्म से संबंधित है स्यादवाद। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे और इन्होंने वेदों की अपौरुषेयता स्वीकार करने से इनकार कर दिया तथा धार्मिक सामाजिक रूढ़ियों एवं पाखंडों का विरोध किया।
और महावीर स्वामी जी ने आत्मवादियों तथा नास्तिकों के एकांतिक मतों को छोड़कर बीच का मार्ग अपनाया, जिसे अनेकांतवाद अथवा स्यादवाद कहा गया है। इसकी चर्चा मैंने डिस्क्रिप्टिव वीडियोस में थोड़ा डिटेल में की है, तो इसको आप वहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैन धर्म के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण। आपके ऑप्शंस हैं, ए सार्वभौमिक विधान से हुआ है, बी सार्वभौमिक सत्य से हुआ है, सी सार्वभौमिक आस्था से हुआ है, या डी सार्वभौमिक आत्मा से हुआ है। इसका सही आंसर है ए सार्वभौमिक विधान से हुआ है। ये क्वेश्चन आपका I S two thousand eleven यानी कि 2011 में पूछा गया है, तो इस वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है। विभिन्न लोक सेवा आयोगों में इस प्रश्न को दोहराया जा सकता है। तो जैन धर्म के अनुसार समस्त विश्व जीव तथा अजीव नामक दो नित्य एवं स्वतंत्र तत्वों से मिलकर बना है। तो क्वेश्चन को आपको इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि किस धर्म के अनुसार विश्व समस्त विश्व जीव तथा अजीव नामक दो नित्य स्वतंत्र तत्वों से मिलकर बना है, तो आपको याद रखना होगा जैन धर्म। जीव इसमें चेतन तत्व है, जबकि अजीव अचेतन जड़ तत्व है। यहाँ जीव से तात्पर्य उपनिषदों की सार्वभौमिक आत्मा से न होकर व्यक्तिगत आत्मा से है। जैन मतानुसार के अनुसार आत्माएँ अनेक होती हैं तथा सृष्टि के कण कण में जीवों का वास है। अतः इसके आधार पर विकल्प एक सही है, जिसमें कि जैन धर्म के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण सार्वभौमिक विधान से हुआ है। इसका कोई संचालक या नियंत्रण करता नहीं है। अब यहाँ आपको ये याद रखना है कि ये क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि किस धर्म के अनुसार सृष्टि का कोई संचालक या नियंत्रण करता नहीं है, तो आपको याद रखना होगा जैन धर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारहवां, अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोट सिद्धांत एवं दर्शन है? अभी इसकी डिटेल में चर्चा की है, तो इसका सही आंसर है बी जैन मत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा धर्म विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता? आपके ऑप्शंस हैं ए बौद्ध धर्म, बी जैन धर्म, सी हिंदू धर्म, डी इस्लाम। इसका सही आंसर है बी जैन धर्म। चूंकि हम जैन धर्म के टॉपिक की ही बात कर रहे हैं तो इसलिए वजह से आपको गैस करना भी आसान हो रहा है, बट एग्जाम में पूछा जाएगा तब इतना ईजी नहीं होता है, तो थोड़ा ध्यान रखना। जैन धर्म में ईश्वर की कल्पना नहीं की गई है, ये आपको याद रखना है कि जैन धर्म में ईश्वर की कल्पना नहीं की गई है, ठीक है। जगत की सृष्टि नहीं की गई है, उनके अनुसार संसार नित्य और शाश्वत है, इसमें किसी समय प्रलय नहीं होता है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरहवां, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है। आपके ऑप्शंस हैं ए कर्म, बी निष्ठा, सी अहिंसा, डी विराग। तो इसका सही आंसर है सी अहिंसा। अहिंसा जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है। जैन धर्म में सम्यक चरित्र के अंतर्गत परिवारजकों अथवा तापसों के लिए अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य एवं अपरिग्रह नामक पंच महाव्रत की व्यवस्था की गई है। तो जैन धर्म के पंचव्रत कौन है, आपसे कूट में भी पूछे जा सकते हैं, इनमें से कौन नहीं है या कौन कौन से हैं, तो आपको याद रखना है अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यापनी किसका एक संप्रदाय था? आपके ऑप्शंस हैं ए बौद्ध धर्म का, बी जैन धर्म का, सी शैव धर्म का, डी वैष्णव धर्म का। तो इसका सही आंसर है बी जैन धर्म का। यापनी जैन धर्म का एक संप्रदाय था जिसकी उत्पत्ति यद्यपि दिगंबर संप्रदाय से हुई थी, तथापि ये कतिपय श्वेतांबर मान्यताओं का भी पालन करते थे। आगे चल को आपको डिस्क्रिप्टिव वीडियोज में देखिएगा आप जैन धर्म के, तो उसमें आपको पता चल पड़ेगा कि दिगंबर और श्वेतांबर नामक दो विभिन्न संप्रदायों में जैन धर्म बट गया था महावीर स्वामी की मृत्यु के पश्चात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पंद्रहवां, भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे है? और ये क्वेश्चन इस वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि लास्ट ईयर यूपीएससी एग्जाम में पूछा गया था, यानी कि आईएएस प्री 2018 में इस क्वेश्चन को पूछा गया था। यहाँ आपके लिए गैस करना इस वजह से आसान हो जाएगा क्योंकि हम जैन धर्म पर बेस्ड टॉपिक पे ही क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो इसका सही आंसर वैसे जैन मत है, लेकिन आईएएस में ये क्वेश्चन पूछा गया है तो आप इस क्वेश्चन की जो महत्वपूर्णता है, जो इम्पोर्टेंस है, उसको आप समझ सकते हैं ये किस लेवल का क्वेश्चन है। स्थानकवासी भारत के श्वेतांबर जैनों का एक आधुनिक संप्रदाय है। स्थानकवासी मूल समूह से इस अर्थ में भिन्न है कि वे मूर्ति पूजा एवं मंदिर के आचार को स्वीकार करते हैं। और स्थानकवासी संप्रदाय की स्थापना सत्रहवीं सदी में लौंका शाह के नेतृत्व में हुई थी, जो पहले लुम्पाक या लोकागच्छ कहलाने वाले अमूर्ति पूजक संप्रदाय के सदस्य थे। और इस सदस्य, इस समूह को कभी-कभी ढूंढिया खोजने वाला भी कहा जाता है। और इन्होंने स्थानिक इस वजह से कहा जाता है क्योंकि ये स्थानकवासी संज्ञा मंदिर के बजाय मुनियों के ठहरने के स्थान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक जैन साहित्य निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखे गए? आपके ऑप्शंस हैं A Ardhamagadhi, B Pali, C Prakrit, D Sanskrit. तो इसका सही आंसर है ए अर्धमागधी। बौद्ध वाले याद रखने हैं आपको, पाली में लिखे गए थे। प्रायः सभी प्रारंभिक धार्मिक जैन साहित्य प्राकृत की विशिष्ट शाखा अर्धमागधी में लिखा गया है। इसके बारह अर्ध अंग अर्धमागधी में ही हैं। बाद में जैन धर्म ने प्राकृत भाषा को अपनाया। ये ग्रंथ ईसा की छठी शताब्दी में गुजरात में बल्लभी नामक स्थान पर अंतिम रूप से संकलित किए गए। आज जैन साहित्य <clears throat> लगभग सभी भाषाओं में अनुदित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैन धर्म में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे। आपके ऑप्शंस हैं A Sthulabhadra, B Bhadrabahu, C Kalakacharya, D Devardi Kshamashraman. तो जिन लोगों ने डिस्क्रिप्टिव वीडियो देखा होगा बता सकते हैं ए स्थूलभद्र। मौर्य काल में मगध में अत्यंत भीषण दुर्भिक्ष पड़ा, अकाल पड़ा। फलता वहां रहने वाले जैन संघ के भद्रबाहु श्रुत केवली अपने अनुयायियों को लेकर दक्षिण चले गए। तो जैन संघ का यह भाग दक्षिण मैसूर के पूर्णाट प्रदेश में बस गया। अकाल समाप्त होने के बाद भद्रबाहु अपने अनुयायियों के साथ पुनः यहाँ लौट आए, किंतु जैन संघ के नियमों को लेकर भद्रबाहु और स्थूलभद्र के बीच मत वैभिन्न हो गया, यानी कि मतों में भेद हो गया। स्थूलभद्र अकाल के समय मगध में ही रहे और उनके अनुयायी भी वहीं थे। उन्होंने अपने अनुयायियों को सफ़ेद वस्त्र धारण करने के लिए निर्देश दिया, किंतु भद्रबाहु ने निर्वस्त्र रहने के लिए अपने अनुयायियों को शिक्षा दी। इस प्रकार जैन संघ में दो संप्रदाय विकसित हुए, श्वेतांबर और दिगंबर। तो जो श्वेतांबर हैं वो आपको पता होना चाहिए श्वेत वस्त्र धारण करते हैं, और जो दिगंबर हैं वो निर्वस्त्र रहते हैं, ठीक है।
महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य कौन था? आपके ऑप्शन हैं A Yoshut, B Bipin, C Jamali, D Prabhas. तो जिन लोगों ने डिस्क्रिप्टिव वीडियो देखा है आराम से बता सकते हैं सी जामाली, जो कि इनके दामाद भी थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ? आपके ऑप्शंस हैं A Vaishali, B Vallabhi, C Pava, D Pataliputra. इसका सही आंसर है डी पाटलिपुत्र। ये क्वेश्चन यूपीपीसीएस मेंस 2008 में पूछा गया था। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में पाटलिपुत्र में प्रथम जैन सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें श्वेतांबर आगम का संपादन किया गया। चूँकि प्राचीन जैन शास्त्र नष्ट हो गए थे, अतः उन्हें पुनः एकत्र करने के लिए चतुर्थ शताब्दी ईसा पूर्व में इस प्रथम जैन महासभा का आयोजन किया गया था, जिसमें भद्रबाहु के अनुयायियों ने भाग नहीं लिया था। तो यहाँ आपको याद रखना है कि प्रथम जैन सभा में भद्रबाहुओं के अनुयायियों ने भाग नहीं लिया था। क्वेश्चन आपसे भी पूछा जा सकता है कि किस जैन सभा में भद्रबाहुओं के अनुयायियों ने भाग नहीं लिया था, तो आपको याद रखना होगा प्रथम जैन सभा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। आपके ऑप्शंस हैं A Anand, B Rahul Bhadra, C Makkhali Gosal, D Upali. तो इसका सही आंसर है सी मक्खल गोसाल। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। मक्खल गोसाल प्रारंभ में महावीर के शिष्य थे, किंतु बाद में मतभेद के चलते इन्होंने महावीर की शिष्यता त्याग कर आजीवक नामक स्वतंत्र संप्रदाय की स्थापना की और यह संप्रदाय लगभग 1002 ईस्वी तक बना रहा। इनका मत जो है वो नियतवाद है। तो नियतवाद का संबंध किस संप्रदाय से है? आजीवक संप्रदाय से। स्यादवाद या अनेकांतवाद जैन धर्म से, क्षणिकवाद का संबंध बौद्ध धर्म से। ये आपको याद करने, फैक्चुअल क्वेश्चन आजकल ना पूछकर कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाने की धारणा हो गई है विभिन्न लोक सेवा आयोगों एग्जाम की, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संप्रदाय जो नियत की अटलता में विश्वास करता था कहलाता है जैन, आजीवक, चारवाक या बौद्ध। तो इसकी अभी अभी चर्चा की गई है। नियतवाद का संबंध जो है वो आजीवक संप्रदाय से है। सही आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूची फर्स्ट को सूची दो से सम्मिलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। सूची फर्स्ट में आचार्य हैं और सूची दो में सिद्धांत हैं। लकुलीश, आजीवक, नागार्जुन, शून्यवाद, भद्रबाहु, पाशुपत, गोसाल, जैन। इसका सही आंसर है बी, यानी कि ए का तीसरा, लकुलीश का पाशुपत, बी का दूसरा, नागार्जुन का संबंध जो शून्यवाद से है, भद्रबाहु का संबंध जो जैन धर्म से है और मक्खल गोसाल का संबंध आजीवक संप्रदाय से है। एलिमिनेशन करके इन क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में बौद्धों एवं जैनियों दोनों की प्रसिद्ध तीर्थ स्थली कहाँ है? आपके ऑप्शंस हैं A Sarnath, B Kaushambi, C Kushinagar, D Devipatan. तो इसका जो सही आंसर है वो है बी कौशाम्बी। कौशाम्बी जो उत्तर प्रदेश में वर्तमान में एक जिला है, इलाहाबाद के दक्षिण पश्चिम में लगभग 33 मील की दूरी पर स्थित कोसम नामक स्थानीय प्राचीन काल का कौशाम्बी था। तो कौशाम्बी का प्राचीन नाम कोसम था।
वैदिक एवं जैन साहित्य में अनेक बार कौशाम्बी का उल्लेख हुआ है। पुराणों में भी इसका जिक्र है। हस्तिनापुर के राजा निचक्षु ने हस्तिनापुर के गंगा के प्रवाह में बह जाने के बाद इस नगर की स्थापना करवाई थी। तो कौशाम्बी की स्थापना किसने करवाई थी? राजा निचक्षु ने करवाई थी। और जैन ग्रंथ के अनुसार कुशाम्ब नामक वृक्षों की अधिकता के कारण इस नगर का नाम कौशाम्बी पड़ा। तो क्वेश्चन सब आपसे पूछा जा सकता है कि किस धर्म के अनुसार या किस निम्न में से किस के अनुसार आपको ऑप्शन दिए जा सकते हैं। जैन धर्म, बौद्ध धर्म, शैव धर्म, वैष्णव धर्म के अनुसार कुशाम्ब नामक वृक्षों की अधिकता के कारण इस नगर का नाम कौशाम्बी पड़ा। याद रखना है जैन धर्म। और जो जैन धर्म है वो सॉरी कौशाम्बी है, वो जैन तथा बौद्ध धर्म दोनों की प्रसिद्ध तीर्थ स्थली है। क्यों है? क्योंकि महात्मा बुद्ध ने कौशाम्बी में जाकर कई बार धर्मोपदेश दिया तथा लोगों को अपना शिष्य बनाया। यहाँ उनके अनेक विहार थे और सर्वप्रमुख घोषित राम विहार था, जिसका निर्माण श्रेष्ठ घोषित ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रावण बेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित करवाई थी? आपके ऑप्शंस हैं, एक कृष्ण प्रथम ने, बी चामुंड राय ने, सी कुमारपाल ने, डी तेजपाल ने। तो इसका सही आंसर है बी चामुंड राय ने। श्रावणगोला जो है वो कर्नाटक राज्य में स्थित है और यहाँ गंग शासक रचमल्ल के शासनकाल में चामुंड राय नामक मंत्री ने लगभग नौ सौ तिरासी ईसा पूर्व में बाहुबली गोमट की विशालकाय जैन मूर्ति का निर्माण कराया। बाहुबली प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभदेव के पुत्र माने जाते हैं। ठीक है, तो ऋषभदेव प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभदेव के पुत्र का नाम क्या है? बाहुबली। नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर स्वामी की मृत्यु के पश्चात जैन संघ का प्रथम अध्यक्ष कौन बना? आपके ऑप्शंस हैं A Hemchandra, B Sudharman, C Umaswami, D Dharmabhushan. तो जिन लोगों ने डिस्क्रिप्टिव वीडियो देखा होगा वो आसानी से बता सकते हैं सही आंसर इसका बी सुधर्मन। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलेगा। Thank you.